दोस्तों 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सरकार की तरफ से आज एक नया दिशा निर्देश जारी किया गया हवाई यात्रा को लेकर। DGCA की तरफ से नई गाइडलाइन देखिए। अब 12 साल तक के बच्चों के हवाई सफर को लेकर नियम बदल चुका है। DGCA ने देश की सभी हवाई कंपनियों को निर्देश जारी करते हुए कहा कि 12 साल से कम उम्र के बच्चे बच्ची, लड़का लड़की को उड़ान के दौरान कम से कम एक अभिभावक के साथ ही सीट मिलनी चाहिए। मतलब कि अगर माता पिता पेरेंट्स दोनों हवाई यात्रा कर रहे हैं और उनके साथ में उनके 12 साल से कम उम्र के बच्चे बच्ची हैं, तो चाहे माता चाहे पिता के साथ बच्चे बच्ची को एक सीट अभिभावकों के साथ आवंटित करना अनिवार्य होगा। airline कंपनियों को जो कि एक ही PNR पर यात्रा कर रहे हैं, उन सभी के लिए सरकार की तरफ से आज ये आदेश जारी किया गया। फ्लाइट में 12 साल तक के बच्चों को अपने माता पिता के साथ बैठाना अनिवार्य होगा। अगर पेरेंट्स ने अपने लिए फ्री सीट या ऑटो एलोकेशन का ऑप्शन चुना है तो बगल की सीट बच्चे के लिए अरेंज करना अब एयरलाइंस कंपनियों की जिम्मेदारी होगी। और इतना ही नहीं, इसकी रिपोर्ट भी टाइम टू टाइम सरकार को सौंपनी होगी। है ना। तो ये छोटे बच्चे बच्चों को लेकर नया नियम, new rules आपको जरूर जानने मिला होगा। ये छोटा सा अपडेट था, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना और ऐसे इंफॉर्मेटिव काम की क्विक न्यूज अपडेट देखते रहने के लिए DLS news channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।